नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Vindhya टाइम्स में। यूपी में धूम मचाने वाली लोक गायिका नेहा सिंह राठौर यूपी में काबा गाने के बाद अब एमपी में काबा की शुरुआत करने जा रही हैं। इसी संदर्भ की जानकारी उन्होंने अपने ट्विटर पर ट्वीट करके दी है। हालांकि उनकी इस तैयारी की शुरुआत ही उनके लिए मुश्किलों का सबब बन गई। दरअसल नेहा सिंह राठौर पर भोपाल के हबीबगंज थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। एफआईआर में बताया गया कि उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक विवादित पोस्ट किया। इस पोस्ट में आरएसएस की यूनिफॉर्म पहने एक व्यक्ति सामने बैठे व्यक्ति पर पेशाब करता दिखाई दे रहा है। दरअसल भोजपुरी लोक गायिका नेहा सिंह राठौर के खिलाफ भोपाल में मामला दर्ज किया गया है। नेहा सोशल मीडिया अकाउंट पर एक मीम पोस्ट किया था उन्होंने, जिसमें सीधी में पेशाब कांड के आरोपी को आरएसएस की ड्रेस पहने हुए दिखाया गया। इसके बाद सोशल मीडिया पर लोग उन्हें कांग्रेस का एजेंट बताने लगे, जिस पर नेहा सिंह राठौर ने ट्वीट कर उन्हें जवाब दिया है। नेहा सिंह राठौर ने ट्वीट करते हुए लिखा कि कुछ लोग मुझे कांग्रेस का एजेंट बता रहे हैं, सपाई और कुछ आम आदमी का एजेंट बताते हैं। बिहार में भी ऐसी ही अफवाहें हैं, सच सभी जानते हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ विपक्ष में हूँ। हर राज्य में जो भी पार्टियां विपक्ष में हैं मैं उसके साथ हूँ। विपक्ष की यही पार्टियां जब सत्ता में आ जाएंगी तो यही मुझे अपने विपक्ष के साथ खड़ा पाएंगी। नेहा ने लिखा कि केंद्र में जो भी पार्टी विपक्ष में है मैं उसके साथ हूँ। सरकारें बदल जाएंगी पर मैं विपक्ष में ही रहूंगी। एक लोक कलाकार को जनता के पक्ष में रहकर सरकार से सवाल करना चाहिए, यही उसका धर्म है। मैं अपने धर्म के साथ हूँ, मैं लोकतंत्र के साथ हूँ। बता दें, नेहा सिंह राठौर ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट किया है। इसमें उन्होंने यूपी में काबा की तर्ज पर जल्द ही एमपी में काबा लाने की बात कही थी। पोस्ट में एक मीम भी जोड़ा गया जिसमें आरएसएस की ड्रेस पहने एक व्यक्ति को सीधी कांड की तरह एक अन्य व्यक्ति पर पेशाब करते हुए दिखाया गया था। ये पूरा मामला यहीं से तूल पकड़ लिया और फिर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। इस पूरे पोस्ट में अरेस्ट प्रवेश शुक्ला का हैशटैग भी जोड़ा गया है, जो सीधी कांड का आरोपी था। 6 जुलाई को सुबह साढ़े दस बजे यह पोस्ट की गई, बहुत जल्द चर्चा में आ गई और इसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी। हबीबगंज थाना पुलिस ने बताया कि गायक नेहा सिंह राठौर के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। शिकायत के अनुसार उनकी पोस्ट में सीधी घटना के आरोपी को आरएसएस की गणवेश पहनाकर पहना बताया गया है। यह शिकायत बीजेपी के अनुसूचित जाति मोर्चा के मीडिया प्रभारी सूरज खरे ने की है।